हेलो गाइस, तो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं राइस के मेजर पेस्ट के बारे में। तो one of the most important pest एक ये भी है Rice gundhi Bug. आज हम इसके बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे। सो, इसका साइंटिफिक नेम है Leptocorisa varicronis और ये आता है ऑर्डर हेमीप्टेरा में। हेमीप्टेरा ऑर्डर मतलब हेमी मतलब हाफ, पेटेरा मतलब विंग्स, जिसके हाफ विंग्स होते हैं वो सब ऑर्डर हेमीप्टेरा में आते हैं। और फैमिली है कोरिडेरी और अल्डिडे, दोनों में से कोई एक आप लिख सकते हो। अब देखते हैं इसके की आइडेंटिफिकेशन। तो Rice gundhi Bug को हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, उसको कैसे पहचानेंगे जब फील्ड में हम जाएंगे। तो आइडेंटिफिकेशन में है adult are slender about twenty M M long and greenish brown. जो एडल्ट होते हैं इसके गंधी बग के वो twenty M M, twenty millimetre long होते हैं और ग्रीनिश ब्राउन कलर के होते हैं। और they have long legs, इस इनके लेग के क्या होते हैं, एकदम लॉन्ग होते हैं। एंटेना विथ फोर जॉइंट, जो एंटेना है उनको, उनमें क्या होते हैं, फोर जॉइंट होते हैं। और the newly hatch nymph are about two M M long. जो निम्फ होते हैं वो एडल्ट से छोटे होते हैं, तो टू एम एम लॉन्ग होते हैं। And are pale green, pale green colour के होते हैं। और जब ये ग्रो करते हैं तो कलर थोड़ा ग्रीन कलर आ जाता है। The grown up nymph are very similar to the adult in colour and size but they are wingless. जो निम्फ और अडल्ट में सबसे बड़ा डिफरेंस है वो होता है विंग्स का। जो निम्फ होते हैं वो विंगलेस होते हैं और जो अडल्ट होते, अडल्ट होते हैं उनमें विंग्स होता है। यही एडल्ट और निम्फ का सबसे बड़ा डिफरेंस है। तो आप फिगर में भी देख सकते हैं ऊपर गंधी बग कुछ इस तरह का दिखता है फील्ड में। तो गाइज अब हम पढ़ेंगे इसके लाइफ साइकिल के बारे में। तो गंधी बग एक सेवर मतलब मेजर पेस्ट है राइस का। तो ये ऑल राउंड ऑल ईयर में ग्रासेस में अथवा वेरियस अदर ग्रीन प्लांट में ब्रीड करता है, पर ये मोस्टली अगस्त में अपेयर होता है। अगस्त में अपर होने, अपेयर होने के बाद भी ये एक्टिव कब होता है, middle of the August to November तक ये बहुत एक्टिव होता है। और the female lays 200 to 300 round yellow eggs in rows on the leaves. तो फीमेल क्या करती है, 200 से 300 एग ले करती है एक बार में, एक पीरियड में। तो एग कैसे होते हैं, राउंड शेप में होते हैं, येलो कलर के होते हैं। तो ये रो में, रो बना के लीव्स के ऊपर क्या करता है, एग ले करता है। The egg hatch in about six to seven days. So छः सात दिन दिन के बाद एग हैच हो जाते हैं और निम्फ क्या होते हैं, फाइव स्टेज में मैच्योर हो जाते हैं। तो मोल्टिंग मतलब फाइव स्टेज के बाद, तो निम्फ पीरियड होता है twenty five to thirty days.
पच्चीस से तीस दिन निम्फ पीरियड होता है। तो the adult bug live for thirty three to thirty five days. तो निम्फ के बाद फाइव स्टेज के बाद जो एडल्ट फॉर्मेशन होता है मोल्टिंग के बाद, तो एडल्ट का पीरियड कितना होता है, thirty three to thirty five days. अब हम देखेंगे इसके डैमेज के बारे में। तो जब ये पेस्ट आएगा तो क्या-क्या डैमेज करेगा राइस में, राइस फील्ड में। तो डैमेजिंग स्टेज क्या है इसका, damaging stage is both nymph and adult by sucking sap. तो ये इस ऑर्डर के, इस ऑर्डर में जितने भी पेस्ट आते हैं ये, ये सब क्या करते हैं, फीड नहीं करते हैं क्रॉप को, ये सब सक करते हैं, सकिंग करके उसको लेते हैं, कंज्यूम करते हैं। तो इसका डैमेजिंग स्टेज है निम्फ और एडल्ट दोनों। Rice field severely attack by this pest emit a repugnant smell. जो राइस फील्ड में जहाँ इसका ज़्यादा अटैक हुआ हो वो फील्ड में एक स्मेल आती है, रिपग्नेंट स्मेल, जिसकी वजह से इसको नाम भी मिला है गंदी बग, इसी स्मेल की वजह से। और ये क्या करते हैं, all the part of the plant feed करने में ये प्रीफर करते हैं, बट मेनली ये जो मिल्किंग स्टेज है, मिल्किंग स्टेज के जो ग्रेन है उसको फीड करने में, मतलब सक करने में प्रीफर करते हैं। जो अंदर की जो मिल्क फॉर्मेशन हुई होती है उसको सारा सक करके जो ग्रेन है मतलब सब सक करके बाहर सिर्फ क्या बोलते हैं उसको, सक करके सब फिर सक कर लेते हैं। तो उसके बाद वो कुछ इस तरह का होता है। The nymph and the adult suck juice from the developing grain in the milk stage, causing incompletely filled panicle और panicle with empty grain. सब सारा सक करके, मेरा कहने का मतलब था सारा जो अंदर ग्रेन है, ग्रेन का पार्ट है मिल्किंग स्टेज में तो बहुत सॉफ्ट होता है, वो सब सक करके क्या करते हैं, खा जाते हैं, तो ग्रेन को इम्प्टी कर देते हैं, कुछ बाकी नहीं रहता उसमें। जैसे कि आप फिगर में देख सकते हैं मिल्किंग स्टेज में कुछ इस तरह से ये सक करता है। जो सक करता है तो क्या कैसे करता है, एक बोर करके, मतलब ग्रेन में बोर करके अंदर का सब खा लेता है ये। ब्लैक और brown spot appear around the holes made by the bug on which a sooty mould may develop. जहाँ ये बोर करता है वहाँ बोर करके जो अंदर का आ, सब सॉफ्ट पार्ट, ग्रेन का पार्ट सब खा लेता है ये सब, इसका मतलब फेवरेट फूड जैसा ही है वो। तो जहाँ होल बनाया है इसने वहाँ पे ब्लैक और ब्राउन स्पॉट दिख जाते हैं। और उसके बाद एक सूटी मोल्ड है, एक फंगस है ब्लैक कलर का एक दिखता है उसमें लीफ में, सूटी मोल्ड डेवलप हो जाती है उसके बाद, जैसे कि यहाँ फिगर में भी आप सब दिख सकते हैं। तो डैमेज तो कुछ इस तरह का हुआ। और मैनेजमेंट हम इसको कैसे करेंगे, कैसे मैनेज करेंगे, इसको मैनेज ना अगर नहीं करेंगे तो सारा हमारा क्रॉप क्या हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा, हम यील्ड नहीं ले पाएंगे उससे, तो कुछ काम का नहीं हुआ। इसलिए मैनेज हम कुछ इस तरह से करेंगे। Economic threshold level of this pest at flowering stage and after is one bug per hill. अगर एक हिल में एक बग आ, आ रहा है तब तभी हम इसको मैनेज करना स्टार्ट कर देंगे। Paddy field and the surrounding bund should keep clean of weed to deny the hibernating insect their alternate food. Insect को छुपने से कहीं पे छुप जाए पैडी फील्ड, इसीलिए पैडी फील्ड और वहाँ सराउंडिंग जितने भी ग्रासेस वगैरह सब है, ग्रीन ग्रासेस में छुप जाता है ना, हाइबरनेट कर जाता है, तो उस सबको क्लीन कर देना चाहिए फील्ड अच्छे से, और उसके सराउंडिंग भी क्लीन होना चाहिए। Egg bearing leaf should be clip and burn. जिस लीग में, जिस सॉरी लीफ में इसने एग ले किया है उस लीफ को हटा के उसको जला देना चाहिए ताकि उसका पॉपुलेशन आगे ना बढ़े। The adult should be capture in light trap and destroy. हम लाइट ट्रैप भी यूज़ कर सकते हैं इसको डिस्ट्रॉय करने के लिए, लाइट ट्रैप में उसको कैप्चर करके फिर बाद में डिस्ट्रॉय कर देते हैं। और लास्ट में केमिकल मेथड, तो हम मैलाथिन इस, इसको स्प्रे कर सकते हैं मैलाथिन। तो इसका डोज है malathion five percent at the rate twenty five K G per hectare at E T L economic threshold level. जब ये डिस्ट्रॉइंग स्टेज मतलब इकोनॉमिक को भी डिस्ट्रॉय इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल तक पहुंच जाएगा तब हम इसको मैलाथिन को स्प्रे करके इसको हम पूरा कंट्रोल कर सकते हैं। So guys this much about the rice gundhi bug. तो अ, अगले लेक्चर में हम देखेंगे अगले पेस्ट राइस पेस्ट के बारे में। So thank you so much. आप लोगों को आई होप अंडरस्टैंड आया होगा थोड़ा थोड़ा। Thank you.